Hello everyone, welcome to our YouTube channel studyapneliye। So आज जो हम लोग टॉपिक देखेंगे वो हम लोग जहाँ शाहजहाँ के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, Aurangzeb के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, क्या उनका नाम था, क्या क्या युद्ध लड़ा गया, ये सभी चीज़ें देखेंगे। जो जो इंपॉर्टेंट है मैं सभी चीज़ें बताऊंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है शाहजहाँ, शाहजहाँ का पिक्चर्स देख सकते हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं शाहजहाँ के बारे में। तो शाहजहाँ का जो शासनकाल चला ये सोलह सौ सत्ताईस से लेके सोलह सौ सत्तावन एडी तक चला, ठीक है। और जहांगीर के बाद, ठीक है, यानी शाहजहाँ से पहले राजगद्दी पे कौन थे, तो जहांगीर थे। तो जहांगीर के बाद जो शाहजहाँ गद्दी पे बैठे, पर रियल नेम अगर बात करें शाहजहाँ का तो वो क्या था, खुर्रम था, ठीक है। Shahjahan was married to Arjumand Banu Begum, ठीक है। अर्जुमंद बानू बेगम से शाहजहाँ ने विवाह किया था, ठीक है। और यही जो है आगे चल के मुमताज़ महल, ठीक है, इन्हीं के नाम से एक फेमस है मुमताज़ महल, लिखा हुआ है who later become famous as Mumtaz Mahal, ठीक है। मुमताज़ महल के नाम से ये काफ़ी फेमस हुई। Its reason is called golden age of architecture, ठीक है। इसके जो रीजन थे उसको हम लोग गोल्डन एज ऑफ आर्किटेक्चर कहते हैं, ठीक है। कुछ मेजर फेमस बिल्डिंग की बात करें जो शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था, तो वो पहला अगर नाम बात करें तो ताजमहल, ठीक है, शाहजहाँ ने बनवाया था। मोती मस्जिद शाहजहाँ ने बनवाया था। फिर अगला बात करें कि जो मोती मस्जिद भी है वो आगरा में ही है, ठीक है। रेड फोर्ट जो दिल्ली का है शाहजहाँ ने बनवाया था। दीवाने आम, दीवानी खास, जामा मस्जिद, राशि महल जो कि लाहौर फोर्ट में है, ठीक है, ये भी शाहजहाँ ने बनवाया था। आगे बढ़ते हैं। जो क्या है ना, the chief architecture of Taj Mahal, Taj Mahal के चीफ आर्किटेक्चर कौन थे, ये इंपॉर्टेंट सा रहता है कि एग्जाम में आता है कि तो ताजमहल के जो चीफ आर्किटेक्चर थे उस उस्ताद अहमद लाहौरी, ठीक है, याद रखेंगे। The peacock throne was build by Shahjahan, peacock throne को भी बनाने वाले कौन थे, शाहजहाँ थे। Its main artist was Badal Khan, ठीक है, इसका जो मेन आर्टिस्ट की बात करें तो वो कौन थे, बादल खान। दारा शिकोह, दारा शिकोह जो है वो शाहजहाँ के बेटे थे, ठीक है। वॉज अ वाइस मैन, ये वाइस मैन थे। He got the Gita, ठीक है, इसने गीता, उपनिषद और रामायण को पर्शियन में ट्रांसलेट करवाया। और ही है ट्रांसलेटेड द उपनिषद, ठीक है, उपनिषद को जब इसने ट्रांसलेट करवाया तो उसमें उसका नाम बदल दिया गया, तो उसका नाम सारे अकबर, सारे अकबर उनका नाम रखा गया दोबारा में। अगला बात करें तो Shahjahan gave the title of Sultan Buland Iqbal, ठीक है, शाहजहाँ ने सुल्तान बुलंद इकबाल का पद यानी टाइटल दिया, ठीक है, तो वो किसे दिया गया, दारा शिकोह को, किसके द्वारा, शाहजहाँ के द्वारा। और फिर वॉर ऑफ सक्सेशन यानी <clears throat> गद्दी के लिए भी लड़ाई हुई, ठीक है, जिसमें जीतने वाले Aurangzeb थे, ठीक है। बाकी किसके किसके बीच में वो देख लीजिए, शाहजहाँ के जो सन थे दारा, दारा उसके बीच, Aurangzeb के बीच, सूजा के बीच, मुराद के बीच, ये सारों के बीच में गद्दी के लिए लड़ाई हुई, ठीक है। और इसके बारे में भी देखते हैं क्या क्या हुआ। तो पहला जो रिलीजियस वार हुआ था सोलह सौ अंठावन में दारा और Aurangzeb के बीच में, जिसने में दारा ने हराया।
दारा हार गया, ठीक है, Aurangzeb जीता। फिर बैटल ऑफ समुद्रगढ़ की बात करें, समूगढ़, ये सोलह सौ अंठावन में हुआ दारा और Aurangzeb के बीच में, फिर इसमें दारा हार गया। तीसरा बात करें तो वैली ऑफ देवरी, देवरी का युद्ध हुआ, लास्ट वॉर ऑफ सक्सेशन, यानी गद्दी के लिए जो आखिरी युद्ध था वो वैली वैली ऑफ देवरी ही था, जो 1528 में हुआ दारा और Aurangzeb के बीच में, जिसमें फिर दारा हार गया, ठीक है, और Aurangzeb जीता। तो बाकी हम लोग Aurangzeb के बारे में फिर आगे देखेंगे। अगला बात करते हैं तो सोलह सौ अंठावन में यानी 1658 में Aurangzeb also made Shahjahan prisoner, ठीक है, Aurangzeb ने शाहजहां यानी अपने बाप को ही गुलाम बना लिया, ठीक है, मतलब जेल में डाल दिया, ठीक है। तो जेल में डालने के बाद उनका आठवां साल, ठीक है, he died in the eight year of imprisonment in the सोलह छियासठ ए डी, ठीक है, आठ साल मतलब जेल यानी कारावास में रहने के बाद उनका डेथ हो गया। अगला बात करें during the time of Shahjahan, Shah मतलब शाहजहां के समय में ही चंद्रभाना ब्राह्मण, ठीक है, चंद्रभाना ब्राह्मण ने ही एक बुक कंपोज किया जिसका नाम था चार चमन, ठीक है। अगला बात करते हैं हम लोग, ये भी देख लिया ने हमने बुक के बारे में। Aurangzeb के बारे में क्या है Aurangzeb, कब इनका शासनकाल चला, ठीक है, ये सब देखेंगे। तो Aurangzeb का जो शासनकाल चला ये सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात तक चला था इसका शासनकाल, ठीक है। Aurangzeb was appointed as the Subedar of the Deccan by Shahjahan, Shahjahan के द्वारा, ठीक है, यानी इनके फादर के द्वारा Aurangzeb को पहले दक्कन का सूबेदार बनाया गया था, ठीक है। फिर उसके बाद 1632 में इसने ही अहमदानगर में को मतलब कि कॉन्कर किया, कब्जा किया, ठीक है, फ्रॉम चांद बीबी, चांद बीबी से, and annexed it to the Mughal empire, और उसे mughal empire में मिला दिया, ठीक है। अगला बात करें तो Aurangzeb ने सोलह सौ अंठावन, ठीक है, इसमें अपना पहला कोरोनेशन करवाया, कहाँ पे, आगरा में। फिर उसके बाद सोलह सौ मतलब फिफ्टी नाइन, ठीक है, बोल सकते हैं सोलह सौ उनसठ में, ठीक है, इसने अपना दोबारा कोरोनेशन करवाया, कहाँ पे, दिल्ली के अगेन, ठीक है। तो याद रखेंगे कि Aurangzeb का दो बार कोरोनेशन हुआ, राजाभिषेक हुआ, एक सोलह सौ अंठावन में और एक उनसठ में, ठीक है, पहला बार आगरा में, दूसरा बार दिल्ली में। अगला बात करें Aurangzeb का अदर नेम क्या था, तो आलमगीर था Aurangzeb का दूसरा नाम। He was also called Zinda Pir, इसे हम लोग जिंदा पीर भी कहते हैं। अगला बात करेंगे the treaty between Jai Singh and Shivaji, जो दोनों के बीच में जो संधि हुई, ठीक है, ट्रीटी यानी संधि हुई जय सिंह और शिवाजी के बीच में, उसे हम लोग ट्रीटी ऑफ पुरंदर भी बोलते हैं, जो कब हुई थी, सोलह सौ पैंसठ में हुई थी। अगला बात करें कि नौवा गुरु जो था सिक्का, सिक्का जो नौवा गुरु हुआ था, जिसको क्या नाम है, गुरु तेग बहादुर, ठीक है, गुरु तेग बहादुर, जिसका मर्डर कर दिया गया था Aurangzeb के द्वारा, उसे मार दिया गया था, कहाँ पे, दिल्ली में सोलह सौ पचहत्तर में, ठीक है। फिर अगला बात करें कि Aurangzeb ने बीजापुर को भी कब्जा किया, ठीक है, उस बीजापुर को जीत के भी उसने mughal empire में मिलाया, तो बीजापुर को जीता उन्होंने सोलह सौ पाँच में और गोलकुंडा को सोलह सौ सात में और mughal empire में मिलाया। अगला बात करें Aurangzeb was fond of playing veena, ठीक है, ये एक वीणा प्लेयर हुआ करते थे।
अगला बात करें at the time of Aurangzeb, Aurangzeb के समय एक जाट रेवोल्यूशन हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि मैंने अभी अभी पिछले स्लाइड में आपको बताया कि नौवा गुरु जो थे सिख के, गुरु तेग बहादुर, उसका मर्डर कर दिया गया था Aurangzeb के द्वारा। तो वो लोग भी शांत थोड़ी बैठेंगे, लड़ेंगे, तो बस हो गया लड़ाई, भाई जाट रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ। और ये किसके नेतृत्व में हुआ या किसके लीडरशिप में हुआ, तो गोकुला एंड राजा राम के नेतृत्व में हुआ। Aurangzeb build the tomb of his wife, ठीक है, उसने अपनी वाइफ का टॉम बनाया जिसका क्या जिसका क्या नाम था, दिलराश बानू बेगम वाइफ टॉम। कहाँ पे, औरंगाबाद में, सोलह सौ सेवेंटी नाइन, ठीक है, याद रखेंगे sixteen seventy nine. It is also called the crown of Deccan, इसको हम लोग क्राउन ऑफ डेक्कन भी बोलते हैं। अगला बात करें Aurangzeb destroy Somnath temple, Aurangzeb ने ही सोमनाथ टेम्पल को डिस्ट्रॉय किया, काशी विश्वनाथ टेम्पल डिस्ट्रॉय किया, केशव राय टेम्पल, ये तीन टेम्पल को Aurangzeb ने डिस्ट्रॉय किया। चलिए अगला बात करते हैं, Aurangzeb was Mughal ruler who had the maximum number of Hindu general, ठीक है, Aurangzeb ही एक ऐसा रूलर था, ठीक है, जिसका मतलब कि मैक्सिमम बात करें तो मैक्सिमम जो जनरल हुआ करते थे वो हिंदू हुआ करते थे। अगला बात करते हैं, Aurangzeb ने वापस से जजिया टैक्स स्टार्ट किया। अगला बात करें फतवा ए आलमगिरी इस compilation of Muslim law. फतवा ए आलमगिरी जो है ये कंपाइलेशन है, क्या है, मुस्लिम का जो भी लॉ है उसका एक कंपाइलेशन, जिसको यानी सब एक जगह मिल जाए तो उसको हम लोग फतवा ए आलमगिरी उन्होंने नाम, नाम रखा, जिसको मतलब कि कंपाइल करने वाले, it was compiled on the order of Aurangzeb, Aurangzeb के ही ऑर्डर से ये कंपाइल्ड हुआ। अगला बात करें तारीख दिलखुश, ठीक है, जिसमें Aurangzeb का मेमोरी, ठीक है, मेमोरी जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि उसका इतिहास बोलिए या उसका बुक बोलिए, उसका पूरा लेखा जो का जो भी है सारा उसमें है, ठीक है, जिसका नाम है तारीख दिलखुश, ठीक है। इसको लिखने वाले भीमसेन थे, सत्रह सौ सात में इसे लिखे थे भीमसेन के द्वारा। अगला Aurangzeb मर कब गए, तो ये सत्रह सौ सात में मर गए, ठीक है। और इसका जो कब्र है, he was buried at Khuldabad Roza, ठीक है, खुलदाबाद रोज़ा में इनका देहांत हुआ। Aurangzeb जो है लास्ट बोल सकते हैं, लास्ट पावरफुल मुगल रूलर थे, ठीक है। अब इसके बाद भी और कुछ थे तो उसके बारे में भी देख लेंगे। जैसे कुछ बात करते हैं कि रानी दुर्गावती, ठीक है, रानी दुर्गावती जो है गोंडवाना की रानी हुआ करती थी पंद्रह सौ पचास से लेकर पंद्रह सौ चौंसठ तक, ठीक है। उसने अपना जीवन सेक्रीफाइस कर दिया, वही बोलते हैं sacrifice his life while fighting against the army led by Asaf Khan. जो असफ खान के द्वारा एक आर्मी यानी चलाया जा रहा था, ठीक है, उसका जो एक आर्मी था असफ खान का एक मतलब बोल सकते हैं ना सेना, उसके द्वारा युद्ध में लड़ते लड़के इन्होंने अपना जीवन खत्म कर दिया। A relative of Mughal empire Akbar, ठीक है, जो कि एक मतलब कि mughal empire जो अकबर, अकबर के बारे में मैंने पढ़ाया था, उसी के एक रिलेटिव हुआ करते थे असफ खान। अगला बात करें बाबर, ठीक है, Babur was related to Timur, ठीक है, बाबर जो है वो तैमूर से रिलेटेड थे, अपने बाप के साइड से बात करें तो इस father side, and Genghis Khan from his mother side, ठीक है, ये मैंने बताया भी था। अगला बात करें मुगल, जो भी जो मुगल है ना, the Mughal prefer to call themselves the डिसेंडर्स ऑफ तैमूर। और मुगल क्या करते थे ना, उसे डिसेंडर्स ऑफ तैमूर बोला करते थे। और जितना भी मुगल रूलर थे उस समय क्या करते थे, वो तैमूर के साथ अपना और तैमूर का फोटो हमेशा दिखाते रहते थे, ठीक। वही लिखा हुआ है, ruler use to display a picture of himself along with Timur. चलिए अगला बात करते हैं मेन वर्ड, ठीक है। कुछ कुछ मेन वर्ड है जो मुगल पीरियड के समय में यूज़ किया जाता था, ठीक है। पहला क्या है, the method of adoption of land, ठीक है। लैंड एडप्शन का जो मेथड था उसको हम लोग राय बोलते थे उस समय, ठीक है। किरोरी, किरोरी कहा जाता था एक ऐसे ऑफिसर को जो मतलब एक करोड़ रुपया कलेक्ट करता था अपने एरिया से, उसे किरोरी बोलते थे। फिर है दह साला, ये भी एक सिस्टम है जो कि डेवलप किया गया था टोडरमल के द्वारा, ठीक है। Under the land was divided into four part, जिसके तहत लैंड को चार पार्ट में डिवाइड किया गया था। पहला था पोलज, जो कि रेगुलरली कल्टीवेटेड लैंड हुआ करता था। अब बात करें फेलो, फेलो हुआ था cultivation at interval of one और टू ईयर, ठीक है, जिसमें कल्टीवेशन होता था एक या दो साल में होता था। फिर चाचर की बात करें, cultivation at the interval of three और फोर ईयर, जहाँ पे कल्टीवेशन तीन या चार साल में हुआ करता था। एक आते हैं बैरन, ठीक है, जहाँ पे there was no cultivable land, ठीक है, जहाँ पे कोई भी तरह का कल्टीवेबल लैंड नहीं होता था। बैरन आप याद कर सकते हैं अपना साइनों के तौर पे, क्योंकि बैरन आपका SSC CGL में आया हुआ है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। बैरन जिसका हिंदी मीनिंग बात करें तो बांझ हुआ करता था, ठीक है, अनप्रोडक्टिविटी बोल सकते हैं। चलिए अगला बात करते हैं। हाँ, द मेन वर्ड, ठीक है, वही है कि मुजरेन क्या होता था, वही those who do agriculture work, एक ऐसा आदमी जो कि एग्रीकल्चर वर्क करता था, ठीक है, by taking agriculture loan from farmer, farmers agriculture loan लेके। फिर जट एंड सवर की बात करें, सैलरी और प्रेस्टीज फ्रॉम जट, ठीक है, and knowledge of the number of cavalry squad from सवर, यही चीज़ है। चलिए अगला बात करते हैं sur dynasty. ये अगला डायनेस्टी है sur dynasty, जो कि 1540 से लेके 1545 तक चला ये sur dynasty, जिसके फाउंडर की बात करें तो शेर शाह सूरी अलियास शेर खान, ठीक है, यही फाउंडर थे sur dynasty के। और इन्होंने हुमायूं को हरा के, defeating Humayun in the battle of Bilgram, ठीक है, बिलग्राम का जो युद्ध हुआ था 1540 में, उसमें इन्होंने हुमायूं को हराया और शेर खान ही गद्दी पे बैठ गए दिल्ली के। वही लिखा हुआ है, Sher Khan sat on the throne of Delhi. Sher Khan died in 1545 AD. Sher Khan का <clears throat> डेथ हो गया 1545 एडी में, जब वो मतलब कि while winning the fort of Kalinjar, Kalinjar का युद्ध जब वो जीते, फिर उसके बाद। Sher Khan tomb is Sasaram Bihar. Sher Khan का जो कब्र है, टॉम्ब है, वो कहाँ पर है? सासाराम में। अगला बात करें Qila e Kuhna in Delhi was build by Sher Khan. Qila e Kuhna भी शेर खान के द्वारा बनाया गया। Sher Khan started the practice of Sikandar, Gaj and rupee. Sher Khan ने ही मतलब स्टार्ट किया, प्रैक्टिस स्टार्ट किया किसका? सिकंदर का, गज का और रुपी का। He build the GT road, जैसे आप बहुत ज़्यादा फेमस है अभी के टाइम में जीटी रोड, तो इन्होंने ही जीटी रोड बनवाया, ठीक है। The practice of postal system, postal system का जो प्रैक्टिस है वो भी इन्होंने ही स्टार्ट करवाया। चलिए अगला बात करते हैं लेटर मुगल, ठीक है, लेटर मुगल देखेंगे।
लेटर मुगल क्या चाहिए, कोई भी मतलब Aurangzeb के बाद में कौन कौन सा शासन में आए, ठीक है। जैसे बहादुर शाह Aurangzeb के बाद 1712 से 1712 ईडी तक, ठीक है। जहांदार शाह 1712 से 1713 ईडी तक, फर्रुख शियर आपका 1713 से 1719, मोहम्मद शाह 1719 से 1748, ठीक है। फिर अगला बात करें अहमद शाह 1748 से 1754, आलमगीर सेकेंड 1754 से 1759, शाह आलम सेकेंड 1759 से 1806, अकबर सेकेंड 1806 से 1837, फिर बहादुर शाह जफर 1837 से 1857 तक, ठीक है। ये सब कुछ थे। अगला बात करें पर्शियन राइडर, पर्शियन राइडर जो है नादिर शाह, इन्होंने दिल्ली पर अटैक किया 1739 में, ठीक है। और उस समय जो रूलर हुआ करते थे दिल्ली के कौन हुआ थे, मोहम्मद शाह हुआ करते थे। अगला बात करें नादिर शाह अटैक किए और यहाँ से कुछ तो उठा के लेके गए होंगे ना, तो क्या उठा के गए, लेके गए थे डायमंड, कोहिनूर, कोहिनूर डायमंड उठा के लेके जाने वाले कौन थे, नादिर शाह थे। और क्या उठा के ले गए थे, तख्ते तौस, जिसको पिकॉक थ्रोन बोलते हैं, वो भी इंडिया से उठा के ले जाने वाला कौन थे, नादिर शाह। अगला बात करें बैटल ऑफ पानीपत, पानीपत का युद्ध कब हुआ, 1761 में, किसके किसके बीच में, Ahmad Shah Abdali and the Maratha, ठीक है, इसके बीच में हुआ। अगला बात करें Murshid Quli Khan was the ruler of Bengal, ये बंगाल के रूलर हुआ करते थे Murshid Quli Khan. As soon as Alivardi Khan, जैसे जैसे अलीवर्दी खान जो है नवाब बन गए, ठीक है, as soon as Alivardi Khan become the Nawab of Bengal, जब ये नवाब बन गए बंगाल के, तो इन्होंने जो मुगल को रेवेन्यू जाता था वो देना बंद कर दिया और बंगाल जो है था भी पावरफुल था उस समय। चलिए अगला बात करें other chief Nawab of Bengal, Bengal का कुछ चीफ नवाब के बारे में। सिराजुद्दौला 1756 से 1757 तक एक साल, मीर जाफर 1757 से 1760, मीर कासिम 1760 से 1765, मीर जाफर 1763 से 1765। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। बैटल ऑफ पलासी यानी पलासी का युद्ध 1757 में हुआ, किसके किसके बीच में, English general Robert Clive, Robert Clive जो इंग्लिश जनरल हुआ करते थे उसके बीच में, और अपोनेंट में कौन थे, नवाब सिराजुद्दौला थे बंगाल के, in the wake of Mir Jafar, ठीक है। और क्या हुआ था, मीर जाफर का कुछ बोल सकते हैं ना, हम्म, गुस्ताखी किया था, मतलब किसी और के साथ मिल गया था, वही चीज़ है, ट्रस्ट तोड़ा है, तो फिर उसके बाद सिराजुद्दौला को मार दिया गया, ठीक है। वो राजुद्दौला लिखो है, सिराजुद्दौला होगा, गलती हो गया, ठीक है। अब बैटल ऑफ बक्सर की बात करें तो 1764 में हुआ बैटल ऑफ बक्सर। तो बैटल ऑफ बक्सर जो हुआ वो ब्रिटिश, ठीक है, ब्रिटिशर के बीच में, और अपोनेंट में मीर कासिम, नवाब ऑफ अवध, अवध, अवध का नवाब शुजाउद्दौला वो थे, मुगल इंपीरियर थे शाह आलम सेकंड वो भी थे, हेक्टर मुनरो एक तरफ, ठीक है, तो इस सब के बीच में हुआ, और जिसमें Hector Munro was the commander of the British forces, और उसका ब्रिटिश फोर्सेस से कमांडर कौन हुआ करते थे, हेक्टर मुनरो, और ब्रिटिश इसमें जीते। तो बस यही याद रखना कि बैटल ऑफ बक्सर जो है सत्रह सौ चौंसठ में हुआ, ठीक है, ब्रिटिश के तरफ से थे, ठीक है, और जिसको मतलब कि हेड उसके कौन थे, जो मतलब उसके कमांडर थे वो हेक्टर मुनरो थे, और बाकी हम अपोनेंट में लगभग चार पांच नाम हैं, जैसे मीर कासिम हो गया पहला, नवाब ऑफ अवध, अवध का नवाब शुजाउद्दौला, ठीक है, दूसरा, फिर मुगल इंपीरियल शाह आलम थर्ड, ये तीनों थे, बाकी ब्रिटिश। चलिए अब अगला बात करते हैं मराठा। मराठा अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मराठा देखेंगे कि जो शिवाजी इसके मराठा एम्पायर के फाउंडर थे, ठीक है। तो thank you for watching our video.